नमस्कार आप सब का स्वागत है आप देख रहे है इट जेनियूज ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारी चानल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप भी सुरेश रैना के फैन है तो ये वीडियो ज़रूर लाइक कीजिए छोटे शहरों से ही बड़ी प्रदिभाई निकलती हैं यहां बीजापर्स पो ट्रस एकडमी के बच्चों को अलंकरित करने और उनका मनुबल बढ़ाने आए सुरेश रैना ने खिलाट्डियों को संबोधित करते कहा कि कभी भी मेहनत नहीं छोड़ना चाहिए जिस खेल में हम है उसे दिल और जान से खेलना चाहिए उन्होंने बच्चों को कोच और गुरू के सम्मान की समझाईश देते कहा कि खेल की पूजा की जानी चाहिए उन्होंने यहाँ एकडमी के बच्चों के अनुशासन की प्रशंसा करते कहा कि खेल में ये नहायद जरूरी है क्षेत्रिय विदायक महेश गागडा ने कहा कि देश दुनिया की बड़ी हस्ती सुरेश रैना अपने व्यस्त कारेक्रम से समय निकाल कर आए हैं और दुर्गम एलाका होने के कारण पहले से वे आने से हिच किचा रहे थे लेकिन अब उन्हें ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा है बीजापुर जिले की छवी खेल और विभिन ख्षेत्रों में तरक्की के चलते बनी हैं उन्होंने कहा कि यहां एकडमी की स्थापना की घुष्णाश्री श्री रविशंकर जी महराज ने की थी और इसकी स्थापना के बाद से ही इसने अनेक मुकाम तरे किये नाशनल और इंटरनाशनल स्तर पर एकडमी के वावन ने नाम कमाया है